Hello guys, welcome once again. आज हम जानेंगे OFFER क्या होता है। देखिए, offer is the very first step of every contract. हर कॉन्ट्रैक्ट का पहला स्टेप OFFER ही होता है। तो वैसे तो हम देखें तो OFFER का मीनिंग क्या होता है हम सबको पता है, बट आज जो जानने वाले हैं वो हम जानेंगे कि लीगली OFFER का मतलब क्या होता है। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं फिर। देखिए, OFFER या proposal, इसे हम OFFER भी बोलते हैं और इसे हम proposal भी बोलते हैं। ये फर्स्ट ऑफ ऑल डिफाइन है section two A of Indian contract act 1872। ठीक है, इतना ज़रूर याद रखिएगा। अब देखिए, OFFER अगर हम ऐसी जनरल मीनिंग में देखें तो OFFER मीन्स है कि हम किसी को कुछ बोलें कि हाँ, या फिर हम उसे अपना आइडिया बताएँ कि क्या तुम ये करोगे या तुम्हें ऐसा करना होगा, या फिर हम उसे कुछ भी बोलें कि हम उसकी राय जानना चाहते हैं। ठीक है, कि अब वो इस पॉइंट ऑफ व्यू, अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्या रखता है इस पॉइंट पे। ठीक है, अगर हम किसी और की बात या दिल की बात जानना चाहते हैं, सिंपली अगर हम बोले तो हम इसका मतलब है कि हम उसे OFFER दे रहे हैं। अगर हम देखें OFFER का मतलब है कि हम इसी पॉइंट ऑफ व्यू पे उसका हम साइड जानना चाहते हैं कि यार वो क्या बोलेगा। तो देखिए, अब हम लीगली इसको समझते हैं। सेक्शन टू ए क्या बोलता है इसे, define proposal as when one person signifies to another his willingness to do और to abstain from doing anything. इतना समझते हैं पहले, जब एक पर्सन किसी दूसरे को बताए, क्या बताए, सिग्निफाई, सिग्निफाई करे, क्या करे, विलिंगनेस टू डू, उसकी अपनी इच्छा, विलिंगनेस टू डू और to abstain from doing anything, या तो कुछ करने के लिए या तो कुछ ना करने के लिए, दोनों चीज़ हो सकती है। From doing anything with a view, किस व्यू से, to obtaining the assent of that other, उसका असेंट जानने के लिए कि वो क्या सोचता है इस बारे में, उस एक्ट के बारे में या तो उस एब्सटिनेंस के बारे में। मतलब कुछ करने के लिए या कुछ ना करने के लिए हम किसी और को बोले और इस तरीके से बोलें कि हम उसकी राय जानना चाहते हैं कि वो क्या बोलेगा इस एक्ट पे या इस ना करने वाले एक्ट पे। इसका मतलब होता है he is said to make a proposal. इसका मतलब है कि हमने उसे proposal दिया। ठीक है, जब हम जानना चाहते हैं कि वो क्या इस पॉइंट ऑफ पॉइंट पे अपना व्यू क्या रखेगा, तो ये हो गया हमारा OFFER. सिंपली इतना है। इसकी डेफिनेशन आपको वर्ड टू वर्ड याद कर लेनी है, कोई ज़्यादा नहीं है। When one person signifies to another his willingness to do और to abstain from doing anything with a view to obtaining the assent of that other to such act और abstinence, he is said to make a proposal. That's it. चलिए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं।
अब देखिए essentials of a valid offer. अब हमने OFFER दिया, अब इससे पहले एक बात जानिए, हमने OFFER दिया, अब क्या पता वो एक्सेप्ट करे या ना करे, और हम कॉन्ट्रैक्ट पढ़ रहे हैं तो हम मान के चलेंगे कि उसने एक्सेप्ट किया, ठीक है। तो जो एक्सेप्टेंस है वो नेक्स्ट वीडियो में हम डील करेंगे, वो बात की बात है। पर हम देखते हैं हम OFFER तो हम दे रहे हैं, पर इसकी भी कुछ एसेंशियल्स होते हैं। तो पहले इसके एसेंशियल्स के बारे में जानते हैं। देखिए हमेशा एक वैलिड OFFER कब बनता है, जब टू और मोर पर्सनस हो, जाहिर सी बात है, कॉमन सेंस लगाइए, टू और मोर पर्सनस तो होने ही चाहिए, ठीक है। Second is offer must be communicated. अगर OFFER हमारे ही मन में है और हमने किसी को डील बताया ही नहीं तो वो OFFER ही नहीं हुआ, ठीक है ना, वो कम्युनिकेट ही नहीं हुआ। Third one is offer must be certain. एक सर्टेन चीज़ होनी चाहिए। हम ऐसा नहीं बोलते हैं कि कुछ अनसर्टेन हो जाए। जैसे हम बोल रहे हैं कि यार हम पे पांच गाड़ियाँ हैं, पांच कार हैं, हम बोले कि यार क्या तू मेरी कार लेगा, तो ये अनसर्टेन हो गया। क्यों? क्योंकि पांच है ना, कौन सी कार लेगा। या तो हम बोले कि क्या तू मेरी सारी कार लेगा, तो सर्टेन हो गया कि सभी बेच रहे हैं। बट हमने बोला क्या तू मेरी कार लेगा, तो ये अनसर्टेन हो गया। या तो हम उसे बताएं कि ये वाली गाड़ी या इस कलर वाली गाड़ी, हम उसे सर्टेन करके बताएं तो वो OFFER माना जाएगा, लीगली बात कर रहे हैं हम, ठीक है ना। तो ये सर्टेन होना चाहिए। Next is there must be an intention to contract. अब हम इंटेंशन होनी चाहिए कॉन्ट्रैक्ट की, ठीक है, तभी ये हम लीगली OFFER की डेफिनेशन हमने ये पढ़ी, वरना जनरल सेंस में तो हमें मालूम थी, बट वहाँ पे जो हम जनरल सेंस एप्लीकेबल करते हैं वहाँ पे हमेशा हमारा इंटेंशन नहीं होता कॉन्ट्रैक्ट का, ठीक है। बट अगर हम Indian Contract act पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे इंटेंशन होना ज़रूरी है, तभी वो OFFER कहलाएगा, ठीक है। तो इंटेंशन नहीं है कॉन्ट्रैक्ट की और हमने मजाक में कुछ कह दिया या फिर किसी और तरीके से कह दिया कि हमें भी और सामने वाले दोनों को पता है कि यार मजाक हो रहा है, कि चलो यार कल से सुबह मॉर्निंग वॉक पे चलेंगे या जिम चलेंगे, बट इंटेंशन नहीं है ना कॉन्ट्रैक्ट की। बोला तो है, क्या पता वो हाँ बोले कि हाँ मैं भी चलूँगा या ना बोले, हो तो OFFER जैसा ही रहा है, बट ये यहाँ पे इंटेंशन टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, इसलिए ये लीगली OFFER नहीं है, ठीक है। Next one is offer is always with the expectation of assent. हम जब भी OFFER देंगे इसी एक्सपेक्टेशन से देंगे कि हाँ सामने वाला अपनी असेंट बताए क्या चाहता है, ठीक है। तो ये लीगल OFFER की एक एसेंशियल है। Next one is offer can be positive और नेगेटिव। OFFER कुछ करने के लिए भी हो सकता है और कुछ ना करने के लिए भी हो सकता है। ये तो दोनों तरीके से हो सकता है कि हम ये करेंगे हाँ या ना, हम ये नहीं करेंगे आज से हाँ या ना, ठीक है। तो ये किसी भी तरीके से हो सकता है। And the next one is offer must be in terms of final willingness. ये फाइनल विलिंगनेस के लिए होता है, ठीक है। फाइनली हम उसकी इच्छा जानना चाहते हैं तो ये OFFER होता है, ठीक है। तो ये साथ के साथ इसके एसेंशियल्स हैं, इसको हम डिटेल में आगे भी डील करेंगे, आते ये पॉइंट्स आते रहेंगे, अभी आप इनको ऐसे याद कर लीजिए, ठीक है।
अब देखिए case laws, कुछ case laws हैं, इंपॉर्टेंट case laws हैं जिसको आपको ले सकते हैं। देखिए पहला है लालमन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्त। ये जो केस है ये कम्युनिकेशन ऑफ OFFER से डील करता है। देखिए इसमें हुआ क्या था कि जो डिफेंडेंट था उसका नेफ्यू एब्सकॉन्ड हो गया था, घर से वो भाग गया था। तो उसको भेजा कि चलिए आप लड़के को ढूंढिए, तो वो भी गया। बाद में जब सर्वेंट चला गया था फिर उसने सोचा कि यार ऐसे शायद ये मुश्किल ही मिलेगा, तो उसने एक रिवॉर्ड अनाउंस किया कि हाँ अब जो भी मेरे नेफ्यू को ढूंढेगा उसको मैं कुछ शायद 501 रुपये के आसपास या कुछ भी बोल लीजिए, वो उसने रिवॉर्ड रखा, ठीक है। बट हुआ क्या, उसने रिवॉर्ड तब रखा जब सर्वेंट जा चुका था ढूँढने के लिए। अब सर्वेंट ढूंढ के लाया और उसे पता चला कि यार इन्होंने तो रिवॉर्ड रखा था, तो उसने फिर रिवॉर्ड के लिए क्लेम किया, बट यहाँ पे उसने मना कर दिया, तो उसने सूट फाइल किया। अब सूट फाइल किया तो ये डिसाइड हुआ यहाँ पे कि देखिए उसको OFFER की जानकारी नहीं थी, कम्युनिकेशन ऑफ OFFER हुआ ही नहीं था, क्योंकि वो जो उसने टर्म्स रखी 501 रुपये देने की, वो बाद में रखी जब वो जा चुका था ढूँढने, तो इसीलिए उसे कोई नॉलेज नहीं थी, और जब तक नॉलेज ना हो, OFFER ना हो, वो वैलिड OFFER नहीं माना जाता। तो इसमें ये डील हुआ था। Second is Balfour versus Balfour, 1919 का केस है। यहाँ पे इंटेंशन टू कॉन्ट्रैक्ट डील किया गया है, मीन्स कि क्या कॉन्ट्रैक्ट करने की इंटेंशन थी या नहीं थी, क्योंकि ये भी एक एसेंशियल है। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे सिंपली इस केस में इतना बोला गया कि देखिए कुछ ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं हमारे सोशल अरेंजमेंट्स वाले जिनमें हमारा कोई इंटेंशन टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है, हम उसको लीगली नहीं लेते हैं, ठीक है। तो अगर जैसे किसी ने बोला कि let's take a walk together, ठीक है, यहाँ पे OFFER एंड एक्सेप्टेंस ज़रूर होगा, या फिर हॉस्पिटैलिटी के ऑफर्स ले लीजिए कि हम किसी को अपने घर पे इनवाइट करते हैं, उसे बुलाते हैं, ठीक है, और वो आ भी जाता है, क्या वो कह सकता है कि यार इन्होंने मुझे अंदर नहीं आने दिया, या तो फिर इन्होंने मुझे खाना नहीं खिलाया, या कुछ और चीज़ का नहीं, क्योंकि वो वहाँ पे हमारा इंटेंशन ही नहीं थी कॉन्ट्रैक्ट की। तो इसमें यही डील हुआ, लॉर्ड एटकिन यही बोलते हैं कि जो भी ऐसे सोशल अरेंजमेंट्स के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ये बाइंडिंग नहीं होते हैं, ठीक है। एक और कॉन्ट्रैक्ट है, एक और केस लॉ है, सॉरी, ये मैकग्रिगोर वर्सेस मैकग्रिगोर 1888 का कॉन्ट्रैक्ट केस लॉ है। यहाँ पे भी इंटेंशन टू कॉन्ट्रैक्ट ही डील किया गया है। यहाँ पे क्या था कि ये एक बाइंडिंग इंगेजमेंट हुआ बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ। यहाँ पे husband and wife withdrew their complaint under an agreement by which the husband promise to pay her an allowance. देखिए हस्बैंड ने कहा कि मैं तुम्हें एक अलाउंस देता रहूँगा, ठीक है, कुछ पैसे मैं तुम्हें देता रहूँगा वाइफ को, प्रॉपर यहाँ पे एक एग्रीमेंट हुआ। और वाइफ ने कहा refrain from pledging his credit, ठीक है, उसने भी कहा कि ठीक है, मतलब उनका एक था कि कंप्लेन वापस लेने का ये कॉन्ट्रैक्ट था। आप सिंपली समझिए, कंप्लेन वापस लेने का कॉन्ट्रैक्ट था, उसके बदले में हस्बैंड ने कुछ प्रॉमिस किया पे करने का, ठीक है। यहाँ पे क्या था, the agreement was held to be a binding contract, क्योंकि, क्योंकि इनका जो इंटेंशन था ना यहाँ पे वो कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि हस्बैंड भी कुछ प्रोवाइड कर रहा था और वाइफ भी उसके बदले कुछ उसे प्रोवाइड कर रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे इंटेंशन थी दोनों की ही, तो अगर यहाँ पे कोई भी अवॉइड करेगा बाद में तो ये लीगली उसको चैलेंज किया जा सकता है। तो यहाँ पे इंटेंशन ऐसा रोल प्ले करती है, ठीक है। तो ये तीन case laws थे, वैसे case laws काफ़ी हैं बट ये जो तीन थे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इनको याद रखिएगा, ठीक है। Next is kinds of offer. अब देखिए OFFER के कितने काइंड्स होते हैं। OFFER वैसे तो बहुत तरीके से हो सकते हैं, किसी भी तरीके से हो सकते हैं, बट मोस्टली ये पांच तरीके के OFFER होते हैं। जैसे कि पर्टिकुलर और स्पेसिफिक। पर्टिकुलर और स्पेसिफिक मीन्स किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को ही हमने अपनी बात बताई और हम चाहते हैं कि यही इसे एक्सेप्ट करे। जैसे कार बेचने वाला है तो हमने कहा कि हेलो श्याम, क्या आप मेरी ये वाली कार लेंगे, ठीक है। और श्याम ने कहा कि हाँ मैं लूँगा, या फिर उसने कहा नहीं मैं नहीं ले सकता। तो हमने सिर्फ श्याम को ही बोला, तो ऐसे नहीं है कि बीच में कोई आ गया, मोहन सोहन कोई भी आ गया, वो बोले कि नहीं मैं ले सकता हूँ, और वो बोले कि यार ये तो बाइंडिंग हो गया क्योंकि तुमने तो OFFER दिया था। नहीं, बट ये स्पेसिफिक है, ये पर्टिकुलर है, जिसको बोला गया है वही सिर्फ एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। ये डील किया था बाउल्टन वर्सेस जोन्स में, इस केस को हम आगे देख लेंगे। सेकंड इज जनरल OFFER, जिसका जो landmark केस है Carlill versus Carbolic Smoke Balls, ये जनरल OFFER है। और ये जनरल OFFER ऐसा है कि ये कोई भी एक्सेप्ट कर सकता है। हमने सिर्फ एक बार OFFER दिया और वो OFFER कोई भी एक्सेप्ट कर सकता है, जो भी उसको उसके टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करता है वो कोई भी हो सकता है, ठीक है। Third one is counter offer. जब कोई सामने से OFFER दे और हम कह दें, जैसे किसी ने बोला कि श्याम क्या आप मेरी कार एक लाख में लोगे, उसने कहा हाँ मैं आपकी कार लूँगा बट अस्सी हज़ार में। तो देखिए जो श्याम का OFFER था ना, जो इनिशियल OFFER दिया गया था एक लाख का, वो तो क्रॉस हो गया क्योंकि उसने अस्सी हज़ार का आगे से नया OFFER दे दिया। अब किसके पाले में गेंद है जैसे हम बोलें, तो वो अब उसके पाले में जिसने इनिशियली OFFER दिया था एक लाख का, अब उसे एक्सेप्ट करना है कि यार अस्सी हज़ार में दूँ कि ना दूँ। तो ये हो गया काउंटर OFFER, एक OFFER को काटने वाला दूसरा OFFER, जिसे बोलते हैं हम counter. Now the fourth one is cross offer. Cross means similar हम OFFER दें और पता नहीं है कि यार वो भी मुझे ये OFFER देने वाला है, मैं भी, ठीक है, और वो क्रॉस हो जाए, सेम OFFER एक दूसरा एक दूसरे को दे दे, तो वो क्रॉस हो जाता है, ठीक है। तो जैसे वो बोले कि क्या आप मेरी कार एक लाख में लोगे, और वो भी वहाँ से इंटेंशन सोच के आ रहा है कि यार मैं इसकी कार ले लूँ, पर अगर ये एक लाख में दे तो ले लूँ, तो वो भी सामने से बोलता है मैं आपकी कार एक लाख में लूँगा, और वो भी कहता है कि यार मैं आप मेरी कार एक लाख में लोगे, तो ये दोनों ने ही OFFER दे दी एक दूसरे को, और वो भी क्रॉस है, सेम है, तो ये सेम OFFER हो गए। तो यहाँ पे होता है क्रॉस OFFER. एक होता है ओपन एंड स्टैंडिंग OFFER, ये एक टाइम पीरियड वाला OFFER है कि ये ओपन है और स्टैंडिंग है और एक ड्यूरेशन के लिए या फिर हमेशा के लिए या फिर किसी भी टाइम के लिए हो सकता है ये, ठीक है। मेनली जो फोर हैं स्टार्टिंग के, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप इन्हें याद रखिएगा। और ये जो case laws है Carlill versus Carbolic Smoke Balls, इसकी एक अलग से वीडियो बनाएंगे, इसको बहुत ही अच्छे से समझाएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट केस लॉ है। अगर आपको पता है तो आप बताइएगा कमेंट करके कि आप इसके बारे में जानते हैं पहले से ही, ठीक है, ठीक है। So this is the end of video. अब आगे एक्सेप्टेंस की नेक्स्ट वीडियो आएगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना तो भूलिए मत, ठीक है। Thank you.